जानेंगे इस सप्ताह agri कमोडिटीज़ का बाज़ार कैसे देखने मिल सकता है। शुरुआत एडिबल oil कॉम्प्लेक्स में soyabean से करते हैं। हमने देखा कि soyabean में 5300 के नीचे की क्लोजिंग आई है नवंबर वायदा में और ओवरऑल पिछले दो हफ्तों से हम लगातार एक सेलिंग प्रेशर देख पा रहे हैं। ये जो सेलिंग प्रेशर है ये आगे भी जारी रहेगा, खास करके क्योंकि हमने पिछले हफ्ते में देखा कि जो एडिबल oil कॉम्प्लेक्स है उसमें इंपोर्ट ड्यूटी में भारी कटौती की गई है साढ़े सोलह परसेंट से उन्नीस परसेंट की। उसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट हमें पूरे कॉम्प्लेक्स में देखने मिला है। तो soyabean में आगे चलते हुए 5400 के नीचे जब तक प्राइसेस होल्ड कर रही हैं तब तक सेल ऑन रैलीज यानी उछाल पे बिकवाली की सलाह होगी और डाउन साइड में करीबन 5150 से 5130 तक के लेवल हमें देखने मिल सकते हैं। वहीं रिफाइंड oil में पॉसिबल है कि हम लगभग twelve one two one zero यानी ट्वेल्व टेन के लेवल देख पाएँ। ऊपरी स्तरों के आसपास ट्वेल्व सेवेंटी का एक इमीडिएट रेजिस्टेंस है। ये लेवल के करीब अगर प्राइजेस मिले तो वो एक बेचने का मौका हो सकता है और जब तक तेरह सौ के नीचे प्राइजेस सस्टेन कर रही हैं तब तक सेल ऑन रैलीज किया जा सकता है। वहीं पर सीपीओ में भी हमने अक्टूबर फ्यूचर्स में देखा कि ग्यारह सौ के करीब की क्लोजिंग आई है और ओवरऑल एक अच्छा खासा सेल ऑफ हमने देखा है क्योंकि पिछले दो हफ्तों में हमने 1200 के करीब के लेवल भी देखे थे और वहाँ से एक अच्छा सेल ऑफ देखने मिला है। शॉर्ट टर्म बेसिस 1130 से 1135 के जोन में रेजिस्टेंस है और जब तक ये लेवल होल्ड कर पा रहा है तब तक डाउन साइड में 1070 से 1045 तक के लेवल हमें देखने मिल सकते हैं। वहीं रुक करते हैं एम सिक्स कॉटन की तरफ तो तीस हज़ार पाँच सौ के करीब की क्लोजिंग आई है और ऐसा लगता है कि शॉर्ट टर्म बेसिस थोड़ी बहुत और करेक्शन आ सकती है तीस हज़ार एक सौ तक, लेकिन ओवरऑल जो ट्रेंड है वो तेज़ी की तरफ बना हुआ है। तो हमें दोबारा आगे आने वाले दो से तीन सप्ताह की अगर बात करें तो ऐसा लगता है कि इकतीस हज़ार छः सौ से इकतीस हज़ार आठ सौ तक के स्तर देखने मिलेंगे। वहीं कॉटन सीड oil केक में भी एक साइडवेज सा कारोबार देखने मिला तो शॉर्ट टर्म बेसिस चौबीस सौ पचास से पच्चीस सौ अस्सी तक की रेंज हमें देखने मिल सकती है और एक दायरे का कारोबार देखने मिलेगा ऐसा लगता है। guar कॉम्प्लेक्स में guar सीड और guar गम दोनों ही तेज़ी की तरफ इशारा कर रहे हैं। guar सीड में छः हज़ार एक सौ के करीब की क्लोजिंग और ऐसा लगता है कि अपसाइड में छः हज़ार तीन सौ तक के स्तर देखने मिलेंगे। इमीडिएट तौर पर पाँच हज़ार नौ सौ पचास के ऊपर तेज़ी बनी हुई है। वहीं guar गम में भी दस हज़ार आठ सौ के करीब की क्लोजिंग है और ओवरऑल लगता है कि ग्यारह हज़ार छः सौ जो हाइज हमने लगभग दो महीने पहले देखे थे वो दोबारा रिपीट हो सकते हैं। तो बाय ऑन डिप्स की रणनीति अपनानी चाहिए guar सीड और guar गम दोनों में ही।
वहीं अगर हम मसाला कॉम्प्लेक्स की बात करें तो हमने देखा कि धनिया में 7900 के करीब का क्लोजिंग आया और शॉर्ट टर्म बेसिस <coughs> एक दायरा सात हज़ार सात सौ से लेकर आठ हज़ार एक सौ का बना रहेगा और कुछ समय और जो धनिया है इस दायरे में ट्रेड कर सकता है, लेकिन इवेंचुअली ऊपरी तरफ प्राइजेस जा सकती हैं, यानी 8400 के करीब हो सकता है हम दो से तीन हफ्ते के पर्सपेक्टिव से एक लेवल जो है 8300 का देख पाएँ। तो निचले स्तरों पे बाइंग की जा सकती है। डाउन साइड में 7700 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, जब तक ये होल्ड कर रहा है तब तक डिप पे बाइंग की जा सकती है। तो ये था एक जायज़ा कि agri कमोडिटीज़ में आने वाले सप्ताह में क्या रुख रह सकता है। धन्यवाद।